अध्याय 6, क्रिया, वर्ब। आज निशा का जन्मदिन है। उसने अपने सभी दोस्तों को अपने घर बुलाया है। परिवार के सभी सदस्य मिलकर घर को सजा रहे हैं। मेहमान आने शुरू हो गए हैं। निशा के सभी दोस्त भी आए हैं। निशा ने केक पर लगी मोमबत्तियां बुझाई, फिर केक काटा। सभी ने उसे जन्मदिन की बधाई दी और उसे उपहार भी दिए। इसके बाद सभी ने खाना खाया और अपने अपने घर चले गए। उपर्युक्त सभी रंगीन शब्द किसी न किसी कार्य के करने या होने का बोध करा रहे हैं। ये सभी क्रिया शब्द हैं। अतः जिन शब्दों के द्वारा हमें किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है वे क्रिया शब्द कहलाते हैं। प्रत्येक कार्य की दो विधियां होती हैं, करना और होना। करना, जो कार्य किसी के द्वारा किया जाता है, जैसे सभी सदस्य घर को सजा रहे हैं, यह कार्य के करने की क्रिया है, अर्थात कार्य किसी के द्वारा किया जा रहा है। होना, जो कार्य स्वयं होता है, जैसे आज निशा का जन्मदिन है, यह कार्य के स्वयं होने की क्रिया है। क्रिया के भेद। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया एवं अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया। सकर्मक का अर्थ है कर्म के साथ। जिन वाक्यों में क्रिया कर्म के साथ आती है सकर्मक क्रिया होती है। जैसे प्रिया ने राशि को पुस्तक दी, सब्जी वाला सब्जी बेच रहा है, मदारी खेल दिखा रहा है। ऊपर दिए गए वाक्यों में रंगीन शब्द सकर्मक क्रियाएं हैं। इसकी पहचान के लिए क्रिया शब्द में क्या प्रश्न करने पर उत्तर में कर्म मिलेगा, जैसे क्या दी पुस्तक यानी कर्म, क्या बेच रहा है सब्जी यानी कर्म, क्या दिखा रहा है खेल यानी कर्म। अतः सभी रंगीन शब्द सकर्मक क्रियाएं हैं। अतः जिन वाक्यों में कर्म हो वहां सकर्मक क्रिया होती है। अकर्मक क्रिया। अकर्मक का अर्थ है बिना कर्म के। जिन वाक्यों में क्रिया बिना कर्म के आती है वहां अकर्मक क्रिया होती है। जैसे मोहित रो रहा है, अलका हंस रही है, गोलू सो रहा है। उपर्युक्त वाक्यों में कर्म की पहचान के लिए रंगीन क्रिया शब्दों से पहले क्या लगाकर प्रश्न करते हैं, जैसे क्या रो रहा है? कोई उत्तर नहीं मिला। क्या हंस रही है? कोई उत्तर नहीं मिला। क्या सो रहा है? कोई उत्तर नहीं मिला। उपर्युक्त वाक्यों में कोई कर्म नहीं है, इसलिए सभी रंगीन शब्द अकर्मक क्रियाएं हैं। इस प्रकार जिन वाक्यों में कर्म नहीं होता है वे अकर्मक क्रियाएं होती हैं। अन्य सकर्मक एवं अकर्मक क्रियाएं। सकर्मक क्रियाएं। संदेश कहानी पढ़ रहा है, बंदर केला खा रहा है, वह परेशान था। अकर्मक क्रियाएं। नेहा सो रही है, पक्षी उड़ रहे हैं, कामाक्षी हंसेगी। यह भी जाने, क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने का समय पता चलता है उसे क्रिया का काल कहते हैं। जैसे मां बाजार गई थी, कार्य हो चुका है, भूतकाल। राहुल स्कूल जा रहा है, कार्य हो रहा है, वर्तमान काल। हम घूमने जाएंगे, कार्य होगा, भविष्य काल। लिंग, वचन तथा कारक के बदलने पर क्रिया के रूप में भी परिवर्तन होता है। जैसे लिंग बदलने पर सोनू दिल्ली गया, नेहा दिल्ली गई। वचन बदलने पर लड़का आ रहा है, लड़के आ रहे हैं। कारक बदलने पर रोहित ने खाना खाया, रोहित को खाना खिलाओ। पढ़ना, खाना, खेलना, बनाना, सुनना, सुनाना आदि सकर्मक क्रियाएं हैं, जबकि सोना, रोना, हंसना, लेटना आदि अकर्मक क्रियाएं हैं। सकर्मक क्रियाओं के साथ कर्म अवश्य लगाना चाहिए, अन्यथा वाक्य अधूरा प्रतीत होता है। क्रिया शब्दों के अंत में ना लगा होता है, जैसे सोना, रोना, उठना, जागना आदि। कई बार संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण आदि शब्दों में ना लगाकर क्रिया शब्द बनाए जाते हैं, जैसे अपना से अपनाना, 60 से सठियाना आदि। इन्हें नाम धातु क्रिया कहते हैं। अब हम जान गए, किसी कार्य के करने व होने के भाव को क्रिया कहते हैं। क्रिया को करने वाला कर्ता, कार्य का होना क्रिया तथा जिसकी सहायता से या जो कार्य हो उसे कर्म कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से कार्य होने का समय पता चलता है उसे क्रिया का काल कहते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं। क्रिया सकर्मक, जिन क्रियाओं का प्रभाव कर्म पर पड़ता है। अकर्मक, जिन क्रियाओं का प्रभाव कर्म पर नहीं पड़ता है।